नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेपीएससी सिविल सेवा का रिजल्ट जारी, सात हजार सफल घोषित। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने सोमवार को Jharkhand संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2023 का परिणाम जारी कर दिया है। इस परीक्षा में सात हजार ग्यारह अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए हैं, जो मुख्य परीक्षा में भाग लेंगे। आयोग ने रिकॉर्ड 35 दिनों में इस परीक्षा का परिणाम जारी किया है। यह परीक्षा 17 मार्च को राज्य के विभिन्न शहरों में बनाए गए आठ सौ चौंतीस केंद्रों पर आयोजित की गई थी। इस परीक्षा में तीन लाख बीस हज़ार छः सौ इकसठ अभ्यर्थी शामिल हुए थे। नियमावली के अनुसार कुल 342 पदों के अनुसार 15 गुना अर्थात इक्यावन सौ तीस अभ्यर्थियों का चयन मुख्य परीक्षा के लिए होना था, लेकिन सभी श्रेणियों में अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त होने के कारण कुल सात हज़ार ग्यारह अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित किए गए हैं। बता दें, सफल अभ्यर्थियों में ग्यारह सौ उनसठ महिलाएं अभ्यर्थी भी शामिल हैं। वहीं क्षैतिज आरक्षण में आदिम जनजाति के 16, खेलकूद कोटा के 60, दृष्टिबाधित दिव्यांगता के बासठ, बधिर दिव्यांगता के छियालीस, चलन दिव्यांगता के 45 घोषित सफल हुए हैं। खूंटी, लोहरदगा, पलामू, सिंहभूम में ग्यारह प्रत्याशियों ने किया नामांकन। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण के लिए झारखंड की चार सीटों खूंटी, पलामू, लोहरदगा और सिंहभूम के लिए नामांकन की प्रक्रिया जारी है। सोमवार को इन सीटों पर ग्यारह लोगों ने नामांकन दाखिल किया है। सिंहभूम से चार, खूंटी में दो, लोहरदगा में चार और पलामू में एक प्रत्याशी ने पर्चा दाखिल किया है। बता दें, चार दिनों में अब तक पंद्रह आवेदन प्राप्त जमा हुए हैं। इनमें सिंहभूम में सबसे ज़्यादा सात, खूंटी में तीन, लोहरदगा में चार और पलामू में एक ही नामांकन हुआ है। सिंहभूम से भाजपा प्रत्याशी के रूप में गीता कोड़ा समेत चार ने नामांकन किया है। वहीं पलामू से लोकहित पार्टी से सनन राम ने नामांकन दाखिल किया है। खूंटी से भारत आदिवासी पार्टी की बबीता कच्छप समेत एक अन्य ने नामांकन पत्र भरा है। हेमंत सोरेन की जमानत पर सुनवाई आज। रांची के बड़गाई अंचल की 8.86 एकड़ जमीन घोटाले के आरोपित पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होगी। ईडी की विशेष न्यायाधीश राजीव रंजन की अदालत में यह मामला सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। 16 अप्रैल को सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से मामले में जवाब दाखिल करने के लिए समय मांग की गई थी। अदालत ने ईडी के आग्रह को स्वीकार करते हुए अगली सुनवाई 23 अप्रैल को निर्धारित की थी। हेमंत सोरेन ने जमानत की गुहार लगाते हुए याचिका दाखिल की है। याचिका में स्वयं को निर्दोष बताते हुए उन्होंने जमानत की सुविधा प्रदान करने की मांग की है। बता दें, हेमंत सोरेन ने गिरफ्तारी के पचहत्तर दिनों बाद जमानत की गुहार लगाई है। अनाज नहीं देने पर भड़के ग्रामीण, डीलर को दी सजा। गोड्डा सदर प्रखंड की ननबटा पंचायत के डीलर खगेंद्र महतो को ग्रामीणों ने सोमवार को करीब छह घंटे तक पेड़ से बांध कर रखा। डीलर पर आरोप है कि उसने बीते तीन माह का अनाज किसी भी कार्डधारियों को नहीं दिया है। ग्रामीण अनाज के लिए बार बार डीलर के घर जाते और अनाज की मांग करते। ग्रामीणों का आरोप है कि डीलर ने खाद्यान्न का उठाव कर उसे काला बाजार में बेच दिया है।
ग्रामीणों ने डीलर की दुकान और गोदाम की भी जांच की, जहां अनाज का एक दाना भी नहीं मिला है। अनाज नहीं मिलने पर डीलर की ओर से प्रत्येक कार्डधारी को अनाज के लिए नगद राशि देने का वादा किया गया, तब जाकर आरोपित डीलर खगेंद्र महतो को ग्रामीणों ने मुक्त किया है। लातेहार में एक कुल्हाड़ी से तीन हत्या। लातेहार के गारू थाना क्षेत्र अंतर्गत डबरी गांव में रविवार की रात एक ही परिवार के तीन सदस्यों की हत्या कर दी गई है। हत्या किसी और ने नहीं बल्कि उसी परिवार के युवक रंजन उरांव ने की है। मृतकों में आरोपित युवक के पिता सूरज उरांव, भाभी अनुपमा देवी और एक अन्य रिश्तेदार मंसूरिया देवी शामिल हैं। तीनों की हत्या कुल्हाड़ी से की गई है। इस घटना में दो अन्य लोग घायल भी हुए हैं। पुलिस ने आरोपित को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के अनुसार आरोपित ने रविवार की रात शराब पी रखी थी, वह नशे में था। इसी बीच किसी बात को लेकर घर में विवाद हो गया। इसके बाद रंजन ने कुल्हाड़ी से प्रहार कर पहले अपने पिता सूरज उरांव की हत्या कर दी है। Jharkhand के Cm champai Soren ने केंद्र सरकार पर साधा निशाना। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने जिलिंग गोड्डा स्थित पैतृक आवास जाने के क्रम में आदित्यपुर में कहा है कि भाजपा के जुमले वाली केंद्र सरकार के पास कहने के लिए कुछ नहीं बचा है। अब तक यह सिर्फ झूठ और जुमला कहती आई है। रांची में उलगुलान रैली काफ़ी सफल रही है, जिसमें देश भर के इंडिया गठबंधन के नेताओं ने एकता का परिचय दिया है। इसका परिणाम लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। इधर Cm champai Soren मंगलवार को सिंहभूम संसदीय क्षेत्र की महागठबंधन प्रत्याशी जोबा मांझी के नामांकन में सुबह साढ़े ग्यारह बजे शामिल होंगे। बता दें, Cm champai Soren ने दावा किया है कि Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों पर महागठबंधन के प्रत्याशी की जीत होगी। उन्होंने कहा है कि भाजपा के झूठ को रैली के माध्यम से जनता को बताया गया। बीते दस सालों में भाजपा ने कोई काम नहीं किया है। Jharkhand में 25 अप्रैल से फिर हीट वेव का येलो अलर्ट जारी। उत्तर पूर्व असम एवं बांग्लादेश में साइक्लोनिक सर्कुलेशन व बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनने के कारण रांची समेत आसपास के इलाकों में मौसम सुहाना हो गया है। पिछले तीन से चार दिनों से भीषण गर्मी झेल रहे लोगों ने थोड़ी राहत की सांस ली है। आकाश में बादल छाने व बूंदाबूंदी तथा 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चली हवा के कारण अधिकतम तापमान में रविवार की अपेक्षा सोमवार को 5.6 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है। वहीं 30 अप्रैल को भी आकाश में बादल छाए रहने, तेज हवा व गरज के आसार हैं। वहीं 25 अप्रैल से फिर से लू चल सकती है, इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, रविवार तक रांची का अधिकतम तापमान जहां सामान्य से दो डिग्री सेल्सियस अधिक चल रहा था, वहीं बादल से सूर्य को ढकने से सोमवार का तापमान सामान्य से 3.6 डिग्री सेल्सियस नीचे चला गया। बोकारो में खनन विभाग व बीएसएल की टीम पर हमला। Jharkhand के बोकारो जिले में बालू के अवैध खनन व कारोबार के विरुद्ध सोमवार की शाम पाँच बजे चलाए गए अभियान के दौरान सेक्टर ग्यारह अंतर्गत भतुआ बस्ती दामोदर नदी तट के पास माफियाओं के इशारे पर भीड़ ने जिला खनन विभाग और बोकारो स्टील प्लांट की टीम पर हमला बोल दिया है।
बालू माफियाओं के इशारे पर भीड़ ने टीम के कई सदस्यों के कपड़े फाड़ दिए और वाहनों की चाबी भी छीन ली है। इस दौरान बीएसएल नगर सेवा विभाग लैंड एंड एसेंट के महाप्रबंधक ए के सिंह को हल्की चोट आई है। हमले में कई पत्रकारों के अलावा अन्य लोग भी चोटिल हुए हैं। भीड़ ने एक होमगार्ड जवान का मोबाइल छीन लिया है। बता दें, कार्रवाई करने गई टीम के लोगों ने जहां तहां छुपकर खुद को सुरक्षित किए और जिला पुलिस को सूचना दी। सिटी डीएसपी आलोक रंजन ने तुरंत पुलिस बल भेजा। इसके बाद टीम के सदस्यों को वहां से निकाला गया है। Jharkhand की पूर्णिमा महतो व चामी मुर्मू पद्मश्री से सम्मानित। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Jharkhand की जमशेदपुर की पूर्णिमा महतो व सरायकेला की चामी मुर्मू को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में पद्मश्री से सम्मानित किया है। पूर्णिमा महतो राष्ट्रीय तीरंदाजी कोच हैं। बता दें, प्रतिष्ठित द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी पुरस्कृत हुई हैं। वहीं चामी मुर्मू को लेडी टार्जन कहा जाता है। वे 30 लाख से अधिक पेड़ लगा चुकी हैं। पद्मश्री पूर्णिमा महतो का जन्म 15 अगस्त 1976 को Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर में हुआ है। उनकी तीरंदाजी यात्रा टाटा अकादमी से जुड़कर एक संस्थान में प्रशिक्षण सत्र के साथ 10 वर्ष की उम्र में शुरू हुई थी। उस समय उनके पास घर में बना तीर धनुष था। इकतीस हजार जगहों पर होगा हनुमान चालीसा का सामूहिक पाठ। हिंदू परिषद Jharkhand प्रांत 23 अप्रैल को हनुमान जन्मोत्सव मनाएगा। Jharkhand प्रांत अध्यक्ष चंद्रकांत रायपत ने बताया है कि रामोत्सव के बाद हनुमान जन्मोत्सव की तैयारी है। मंगलवार को भी पूरे प्रांत में हनुमान जी का जन्मोत्सव मनाएगा। महोत्सव का उद्देश्य समाज में शांति और समरसता का माहौल बनाना है। प्रांत मंत्री मिथिलेश्वर मिश्रा ने कहा है कि राज्य के लगभग इकतीस हजार मंदिरों और घरों में हनुमान चालीसा का सामूहिक पाठ होगा। इनमें विभिन्न धार्मिक और सामाजिक संगठन के लोग भी शामिल होंगे। उलगुलान महारैली सफल सुप्रियो भट्टाचार्य। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में रविवार के आयोजित उलगुलान महारैली पूरी तरह से सफल हुई है। उन्होंने इसके लिए इंडिया गठबंधन के घटक दलों का आभार व्यक्त किया है। वह सोमवार को हरमू स्थित पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से रूबरू होकर बोल रहे थे। उन्होंने महारैली की सफलता पर जनता को धन्यवाद दिया है। उन्होंने कहा है कि उलगुलान महारैली में जनता का महाजुटान से यह साफ हुआ है कि अब देश में परिवर्तन की लकीर खींचनी शुरू हो गई है। लोग परिवर्तन चाहते हैं। सुप्रियो ने कहा है कि राज्य की जनता बीजेपी से मुक्ति चाहती है। उलगुलान न्याय महारैली में अब स्पष्ट हो गया है कि Jharkhand की जनता क्या चाहती है। हम लोगों ने महसूस किया है कि जन नेता Hemant Soren के साथ हुए अन्याय को लेकर लोगों के अंदर आक्रोश है। धन्यवाद।